Hello friends, welcome to S academy. S academy में आपका स्वागत है। तो आज हो गया हमारा तेरह अक्टूबर और आज हम लोग करने वाले हैं करंट अफेयर के क्वेश्चन। और ये सारे क्वेश्चन आपको बिहार एसटीटी, बिहार दरोगा और बीपीएससी के लिए एक्सपेक्टेड एमसीक्यू क्वेश्चन है। तो इस वीडियो में हम लोग लगभग थर्टी एमसीक्यू क्वेश्चन देखेंगे। तो वीडियो को ध्यान से आपको देखना है और लास्ट तक देखना है। और वीडियो अच्छा लगे तो इसे शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की सबसे पहली महिला ग्रेजुएट ऑनर्स का नाम क्या है, जिनके लिए गूगल ने हाल ही में डूडल समर्पित किया है। तो इसका करेक्ट आंसर आपको कमेंट करके बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए यानी कामिनी रॉय। इसका कामिनी रॉय इसका राइट आंसर। गूगल डूडल ने एक सौ पचपनवीं जयंती पर कामिनी राय की बर्थडे पर ये गूगल डूडल मनाया गया है। और इसमें आपको बता दें कि भारत की पहली महिला ग्रेजुएट जो कि कामिनी राय भारत के इतिहास में ग्रेजुएट ऑनर्स की डिग्री हासिल करने वाली पहली महिला थी। और इनका जन्म बारह अक्टूबर अठारह सौ चौंसठ को ब्रिटिश भारत के बेकरगंज जिले में हुआ था। तो ये सारे फैक्ट्स को आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नासा ने हाल ही में किस नाम से आयन मंडल का अध्ययन करने के लिए एक सैटेलाइट लॉन्च किया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा आइकॉन यानी option A B. Option B जो है बिल्कुल सही होगा। और इसमें मैं आपको बता दूं कि नासा ने आयन आयन मंडल का अध्ययन करने के लिए आइकॉन नाम से सैटेलाइट लॉन्च किया है। और यह आपको दो हज़ार सत्रह में लॉन्च होना था, लेकिन तकनीकी खराबी के कारण इसे दो साल बाद लॉन्च किया गया है। तो इस सारे फैक्ट्स को आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है, फोर्ब्स द्वारा हाल ही में जारी भारतीय अरबपतियों की सूची में दूसरा स्थान किसे हासिल हुआ है? तो दूसरे स्थान पर किस व्यक्ति का नाम है आपको कमेंट करके बताना है। तो उस व्यक्ति का नाम है गौतम अडानी यानी ऑप्शन डी जो है बिल्कुल सही है, गौतम अडानी। और इसमें मैं आपको बता दूं कि फोर्ब्स द्वारा ये आठ अंकों के आधार पर ये जारी हुआ हुआ था। और इसमें मुकेश अंबानी लगातार बारहवीं बार पहले स्थान पर बने हुए हैं। ये आपको फैक्ट्स याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अंतरा अंतरिक्ष में स्पेस वॉक करने वाले पहले व्यक्ति का नाम क्या है जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो उस व्यक्ति का नाम बताना है जो कि अंतरिक्ष पे पहली बार स्पेस वॉक किया थे। आपको कमेंट करके बताना है।
तो इसका राइट आंसर होगा एलेक्सी लियोनोव, यानी ऑप्शन बी ए होगा बिल्कुल सही, ऑप्शन ए जो होगा। और ये आपको बता दें कि उन्होंने अठारह मार्च उन्नीस सौ पैंसठ को अंतरिक्ष में बारह मिनट तक स्पेस वॉक किया था। तो ये सारे फैक्ट्स को आपको याद रखना है। और इसके बाद उन्हें हिस्से ऑफ the Soviet union का सम्मान भी मिला था। तो इस सारे फैक्ट्स को याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडियन स्पोर्ट्स अवार्ड दो हज़ार उन्नीस में निम्नलिखित में से किस खिलाड़ी को हाल ही में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर होगा मिल्खा सिंह, यानी ऑप्शन सी जो है बिल्कुल सही है। मिल्खा सिंह को हाल ही में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस किस दिन मनाया जाता है, कमेंट करके बताइए। तो अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस ग्यारह अक्टूबर को मनाया जाता है और ये पहली बार दो हज़ार बारह में मनाया गया था, तो इसे आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस देश की तीन हज़ार से अधिक महिलाओं ने लगभग चालीस साल में पहली बार स्टेडियम में फुटबॉल मैच देखा? तो इस देश का नाम बताना है कि जहां पे महिलाओं ने चालीस साल बाद फुटबॉल मैच स्टेडियम में देखा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ईरान, यानी ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही है। और इसमें ईरान में साल उन्नीस सौ उनहत्तर की इस्लामिक क्रांति के बाद महिलाओं को पुरुष का खेल देखने पे बैन लगा दिया था और इसके बाद से चालीस साल बाद ये बैन को हटाया गया है, तो ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मध्य प्रदेश की सहरिया जनजाति नामक के खननकर्ताओं ने तपेदिक के बजाय किसके इलाज के लिए सरकार से अपील की है? तो इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा सिलिकोसिस, यानी ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर है। और सिलिकोसिस जो है ये फेफड़े की बीमारी है जो कि आपको सिलिका के छोटे छोटे कणों से के सांस लेने के द्वारा होता है। तो इस फैक्ट को आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस बैंक ने कोष की सीमांत लागत आधारित ऋण की दर एम सी एल आर में पॉइंट जीरो फाइव प्रतिशत की कटौती की है? तो इस बैंक का नाम बताना है आपको।
तो ये बैंक है इलाहाबाद बैंक, यानी ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही है। और यह कटौती चौदह अक्टूबर उन्नीस दो हज़ार उन्नीस से लागू होगा, यानी चौदह अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस से लागू होगा, इसे आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में किस महिला धाविका ने उनसठवीं राष्ट्रीय ओपन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में अपना ही राष्ट्रीय रिकॉर्ड तोड़कर महिला सौ मीटर स्पर्धा का स्वर्ण पदक अपने नाम किया? तो उस महिला एथलेटिक्स का नाम बताना है आपको। तो उनका नाम है दुती चंद, यानी ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही है। दुती चंद ने ग्यारह दशमलव बाईस सेकेंड के समय में इस साल अप्रैल में एशियाई चैंपियनशिप में रिकॉर्ड बनाया था। और यह इसके बाद से पहले उन्होंने ग्यारह दशमलव दो छः सेकेंड का रिकॉर्ड तोड़ दिया और इससे पहले ग्यारह दशमलव दो छः सेकेंड के साथ ही यह रिकॉर्ड रचिता मिश्री के साथ संयुक्त रूप से दुती चंद के नाम पे था। तो ये दो ग्यारह दशमलव दो छः दो व्यक्ति के नाम था, एक रचिता मिश्री और दुती चंद। उसके बाद से दुती चंद ने हाल ही में ग्यारह दशमलव बाईस के सेकंड से ये रिकॉर्ड तोड़ दिया है। तो चलिए अब नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखते हैं। अब ट्वेंटी क्वेश्चन हम इंग्लिश में देखेंगे और इसको मैं आपको हिंदी में बताऊंगा, तो आपको ध्यान से देखना है। Who among the following has written the book Becoming a Guided Journal for Discovering Your Voice? तो इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है कि कौन से ऑथर हैं जो कि बुक लिखे हुए Becoming a Guided Journal for Discovering Your Voice। तो इसका राइट आंसर आपको कमेंट करके बताना है। तो इसका राइट आंसर होगा मिशेल ओबामा, यानी ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल सही होगा, मिशेल ओबामा। और ये बुक के ऑथर यही हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, who will head the inter ministerial coordination committee which is form to check money laundering activities. तो मनी लॉन्ड्रिंग के जो कमेटी बनाई गई है इंटर मिनिस्ट्रियल कोऑर्डिनेशन कमेटी, उसके चेयरमैन कौन है, हेड कौन है? तो आपको हेड का नाम बताना है। तो उसके हेड हैं अजय भूषण पांडे, यानी ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही है। और ये आपको उन्नीस member inter ministerial coordination committee है जो कि अजय भूषण पांडे के अंडर में इस्टेब्लिश हुई है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, government e market place GeM sign memorandum of understanding with which of the following banks. तो आपको बताना है कि गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस ने किसके साथ एम ओ you sign किया है, उस बैंक का नाम आपको बताना है कमेंट करके। तो फटाफट उसका आंसर टाइप कीजिए।
तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी यू बी आई। और यहाँ पे आपको बता दें कि यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने यह साइन किया हुआ है। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया आपको नाम याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following companies mutual fund has been renamed as Nippon India Mutual Fund? तो किस म्यूचुअल फंडिंग फंड कंपनी का नाम चेंज करके निप्पॉन इंडिया म्यूचुअल फंड कर दिया गया है? आपको याद रखना है इसमें। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी यानी रिलायंस। और इस रिलायंस म्यूचुअल फंड कंपनी का नाम चेंज करके रखा गया है निप्पॉन इंडिया म्यूचुअल फंड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following schemes has been launched for assuring free health care for every woman and newborn and zero tolerance for denial of service. तो इसमें आपको बताना है कि कौन सा free health care service launch हुआ है प्रत्येक वुमेन और न्यूबॉर्न के लिए जो जीरो टॉलरेंस होगा डिनाइल ऑफ सर्विस पे। तो उस स्कीम का नाम बताना है। तो उस स्कीम का नाम है सेंट्रल, जो कि गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च हुआ है, सुरक्षित मातृत्व आश्वासन यानी सुमन, यानी ऑप्शन जो बी होगा वो बिल्कुल सही है। और ये स्कीम लॉन्च हुआ है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, इसे आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following countries has allowed women to serve in arm force. तो किस कंट्री ने अलाउ किया है वीमेन को कि आर्म फोर्स में सर्व कर सकती हैं? तो उस कंट्री का नाम आपको बताना है। तो ऐसा करने वाला कंट्री का नाम है सऊदी अरबिया। आपको कमेंट करके बताना है कि सऊदी अरबिया का करेंसी क्या है। करेंसी आपको टाइप करना है हमारे कमेंट बॉक्स में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The World Congress of Poets W C P दो हज़ार उन्नीस was held in which city. तो उस शहर में, किस शहर में आपको World Congress of Poets held हुआ है दो हज़ार उन्नीस का? तो ये हुआ है भुवनेश्वर में, यानी ऑप्शन सी जो है वो करेक्ट आंसर है, उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एट क्वेश्चन है, Peter Handke who has been selected as the winner of Nobel Prize for the year दो हज़ार उन्नीस belongs to which of the following countries. तो आपको ये बताना है कि पीटर हार्डके जिनको नोबेल पुरस्कार के लिए सम्मानित किया गया है वो किस कंट्री से बिलोंग करते हैं। कमेंट करके बताइए उस कंट्री का नाम।
तो कंट्री का नाम है ऑस्ट्रिया, यानी ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही है, वो ऑस्ट्रिया से बिलोंग करते हैं। और जो नोबलिस्ट ओल्गा टोकारचुक के जो है ये आपको दो हज़ार अठारह में रिसीव किए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following state government has launched Angikar campaign? तो अंगीकार कैंपेन कौन सा स्टेट के द्वारा लॉन्च हुआ है? तो ये लॉन्च हुआ है त्रिपुरा के द्वारा, यानी ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही है। और त्रिपुरा गवर्नमेंट ने इस कैंपेन को लॉन्च किया है और इस कैंपेन में राज्य सरकार यानी त्रिपुरा सरकार बाईस सौ फ्लैट्स अगरतला में बनवाएगी और इंटरनेशनल शॉपिंग मॉल भी बनवाने की योजना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which of the following cities the first ever national Hindi science writers conference will be held? तो किस शहर में पहली बार national Hindi science writer conference होने वाली है, आपको कमेंट करके बताना है। तो उस शहर का नाम है लखनऊ, यानी ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही है। और ये दो दिन का कॉन्फ्रेंस होगा जो कि आपको लखनऊ में आयोजित होने वाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। On which of the following dates International Girl Child Day is observe? तो किस दिन को इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे मनाया जाता है ये आपको बताना है। तो इंटरनेशनल गर्ल चाइल्ड डे मनाया जाता है ग्यारह अक्टूबर को, और ग्यारह अक्टूबर जो प्रत्येक साल को ये मनाया जाता है। और द इस दिन मनाया जाता है कि जो भी गर्ल्स को चैलेंजेज हैं, डिफ़िकल्टीज हैं, फेस करना पड़ता है, उन पर फोकस किया जा सके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेल्थ क्वेश्चन है, India sports summit fitness ten million dollar opportunity was organised by C I I in which of the following cities? तो किस सिटी में ये आयोजित हुआ है, उस शहर का नाम बताना है। तो ये आयोजित हुआ है आपके इंडिया की कैपिटल न्यू दिल्ली में, नई दिल्ली में आयोजित किया है, ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Name the Indian who created three world records at the ongoing world power lifting championship in Berlin Germany. तो उस इंडियन का नाम बताना है जिन्होंने ये थ्री टाइम्स वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है वर्ल्ड पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप में, जो कि बर्लिन जर्मनी में हो रहा है।
तो उनका नाम है सुरेंद्र सिंह, यानी ऑप्शन डी जो है वो बिल्कुल सही है और सुरेंद्र सिंह ने ये रिकॉर्ड बनाया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। How many D C Bs will be merge to form Kerala bank. तो आपको बताना है कितने डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक्स को मर्ज किया जाएगा केरला बैंक में। तो इसका राइट आंसर होगा आपका थर्टीन, यानी ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही है। और इसमें तेरह डिस्ट्रिक्ट कोऑपरेटिव बैंक्स को मर्ज किया जाएगा केरला स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स, जो कि बनेगा केरला बैंक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who among the following has been launched as the chief operating officer of Yes Bank. तो यस बैंक के सी ओ ओ यानी चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर किसे नियुक्त किया गया है, उनका नाम बताना है आपको कमेंट करके। तो उनका नाम है अनीता पाई, यानी ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही है। और यस बैंक लिमिटेड ने अनीता पाई को चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर नियुक्त किया गया है। और ये जसप्रीत बचल जो चीफ मार्केटिंग ऑफिसर नियुक्त किया गया है इसके साथ साथ, तो उसे भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Annu Rani belongs to which of the following games. तो अनु रानी किस गेम से बिलोंग करती है, उन गेम का नाम बताना है कि किस गेम से बिलोंग करती हैं। तो अनु रानी जैवलिन थ्रो से बिलोंग करती हैं, तो ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही है। और जैवलिन थ्रोअर जो अनु रानी है उन्होंने हाल ही में गोल्ड मेडल जीता हुआ है, जो कि वीमेंस जैवलिन थ्रो इवेंट हो रहा है fifty ninth national open athletics championship October दस को रांची झारखंड में। तो इसे आपको याद रखना है स्थान का नाम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, on which of the following dates World Obesity Day is celebrated. तो किस दिन को वर्ल्ड ओबेसिटी डे मनाया जाता है, उस दिन का नाम बताना है। तो वर्ल्ड ओबेसिटी डे मनाया जाता है आपको ग्यारह अक्टूबर हर साल को। और इस दिन इसका थीम था कि raise awareness about prevalence, severity and diversity of weight stigma. तो इसका थीम को आपको याद रखना है और इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following bank has reduced the lending rates by ten basis point. तो किस बैंक ने लेंडिंग रेट्स को टेन बेसिस पॉइंट से रिड्यूस कर दिया है, आपको कमेंट करके बताना है।
तो इसका राइट आंसर होगा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया यानी एस बी आई। और आपको ये कमेंट करके बताना है कि एस बी आई के प्रेजेंट चेयरमैन कौन है, प्रेजेंट चेयरमैन एस बी आई के कमेंट करके बताना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who among the following is the director of the award winning short film Spirit of Kerala. तो स्पिरिट ऑफ केरला जो कि एक शॉर्ट फिल्म है, इसके डायरेक्टर का नाम बताना है कि इसके डायरेक्टर के नाम क्या है। तो इसके डायरेक्टर का नाम है अरुण जोसेफ, जो कि ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल सही है। और ये ऑप्शन अरुण जोसेफ के द्वारा बनाया गया है, इसे आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following state government has launched India's first of its kind garbage cafe है। तो किस स्टेट गवर्नमेंट ने इंडिया की पहले गार्बेज कैफे एक लॉन्च किया है, उस स्टेट गवर्नमेंट का नाम बताना है। तो ऐसा करने वाला वो स्टेट का नाम है छत्तीसगढ़, यानी ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही है। और ये कैफे आपको बनाया गया है अंबिकापुर, जो कि नॉर्थ छत्तीसगढ़ में पड़ता है। तो इसे भी आपको याद रखना है। चलिए ये रहा आज का हमारा करंट अफेयर का वीडियो। इसमें हम लोगों ने लगभग थर्टी एम सी क्यू क्वेश्चन को देखा। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और सारे क्वेश्चन को आपने अच्छे से समझा और उसके जो भी एक्सप्लेनेशन था एक्स्ट्रा नॉलेज के साथ वो हमने बताया। तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन मिलता रहे। और Bihar STET के लिए जो भी वीडियो है वो आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, सब्जेक्ट वाइज है। और करंट अफेयर के आपको स्टार्टिंग से सारे वीडियो देखने हैं। तो वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में फिर। Thank you.